गार्डनिंग का शौक रखने वाले लोग सबसे पहले मनी प्लांट लगाते हैं क्योंकि मनी प्लांट लगाना बेहदी आसान है लेकिन इसके ज्यादा केर भी करने पड़ती है वैसे कहा ये भी जाता है कि घर में अगर मनी प्लांट लगाया जाए तो घर में बरकत बनी रहत वैसे मनी प्लांट तो सभी लगा लेते हैं लेकिन ये जानना जरूरी है कि मनी प्लांट लगाते वक्त हम किन बातों का ध्यान रखें वैसे तो आप मनी प्लांट को सबसे पहले किसी बोतल में लगाएं और जब बोतल में लगाने के बाद उसकी जड़े निकलाएं तब आप उसे किसी गमले में लगा दें, इससे मनी प्लांट जल्दी होगेगा और अच्छी तरह से बढ़ने लगेगा, वही पाने के मातरा का भी सही ध्यान इसमें रखा जाता है, मनी प्लांट को हरा भरा रखने के लिए आप इसमें हर वक्त पाने डालते रहें, लेकिन इसमें ज्य सूरच की धूप बहुत पसंद होती है लेकिन अगर आप इसे बहुत ज्यादा धूप में रख देंगे तो इसे नुकसान भी पहुँच सकता है आप मनी प्लांट को ऐसी जगह पर रखें जहां इसे परियाप्त धूप भी मिले और च्छाया भी सूरच की रोशनी में मनी प् करते हैं इसलिए इसे थोड़ा बढ़ने के बाद किसी डोरी की साहता से इस तरीके से दीवार के ऊपर की तरफ बांदे इसके तने को किसी लकड़ या प्लास्टिक के खंबे के साथ आप बांदेंगे तो यह जल्दी बढ़ेगा वहीं आप दीवार पर कील गाड़कर भी रस्ती की मदद से मनी प्लांट को बांद सकते हैं ताकि इसे बढ़ने में ज्यादा मदद में ले वहीं ये भी जरूरी है कि प्लांट की सूखी पतियों की कटिंग आप बार बार करते रहें जी हां प्लांट की सूखी पतियां और लतों को काट कर आप उसकी ग्रोध को यह मने प्लांट को नुकसान पहुचा सकते हैं इसलिए इनको काटना भी जरूरी है आप इने काटेंगे तभी मने प्लांट अच्छी तरीके से बढ़ पाएगा उमीद है आप हमारे द्वारा बताएगे इन सभी बातों को ध्यान रखेंगे और अपने मने प्लांट का खास प्लांट की तरीके से ग्रो करता है फिरहाल इसे वीडियो में इतना ही ऐसी और चानकानियों के लिए देखते रही और चाहा है